नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं हमारे यूट्यूब चैनल पर। और सबसे पहले दोस्तों आप सभी को HAPPY NEW YEAR। आशा करता हूं नया साल आप सबके लिए ढेर सारी खुशियां लेकर आए और आपकी सारी मनोकामना पूरी हों। दोस्तों आज की वीडियो में बात करने वाले हैं Lipid Profile test के बारे में। जानेंगे Lipid Profile test के बारे में पूरी जानकारी, ये टेस्ट क्यों कराया जाता है और कौन-कौन से कोलेस्ट्रॉल होते हैं दोस्तों और उनकी नॉर्मल वैल्यू के बारे में। तो बने रहिए दोस्तों लास्ट तक इस वीडियो में। वीडियो बहुत ही नॉलेजफुल होने वाली है दोस्तों, तो लास्ट तक ज़रूर देखना वीडियो को। दोस्तों Lipid Profile test heart से रिलेटेड बीमारियों का पता लगाने के लिए कराया जाता है। इसकी हेल्प से जो हमारे ब्लड में मौजूद छः सात तरह के अलग-अलग कोलेस्ट्रॉल होते हैं उनके लेवल का पता लगाने के लिए इस टेस्ट को कराया जाता है। दोस्तों अब जान लेते हैं कोलेस्ट्रॉल होता क्या है। कोलेस्ट्रॉल दोस्तों एक फैट की तरह होता है या फिर मोम की तरह कह सकते हैं हम, चिपचिपा पदार्थ होता है जो कई बार हमारी वेन्स के अंदर जम जाता है और वेन को ब्लॉक कर देता है। इसकी वजह से ढेर सारी बीमारियां हो सकती हैं, जैसे दिल का दौरा पड़ना और कोरोनरी आर्टरी डिजीज़ या फिर पैरालाइज वगैरह होना। ये सब इसी वजह से होता है जब कोई वेन हमारी ब्लॉक हो जाती है। वैसे तो कोलेस्ट्रॉल की दोस्तों हमारी बॉडी को ज़रूरत होती है हमारी बॉडी के अंदर एनर्जी का लेवल बनाए रखने के लिए, लेकिन जब इसका लेवल नॉर्मल वैल्यू से ज़्यादा बढ़ जाता है तो ये दिक्कत देने लग जाता है। जैसे कई बार हार्ट अटैक जैसी प्रॉब्लम आ जाती है इसके ज़्यादा हाई होने से। ये दोस्तों सात तरह के होते हैं मोस्टली, जो कोलेस्ट्रॉल होते हैं हमारे सात तरह के होते हैं। कौन कौन से होते हैं वो? पहला होता है टोटल कोलेस्ट्रॉल, दूसरा होता है ट्राइग्लिसराइड कोलेस्ट्रॉल, तीसरा होता है एच डी एल कोलेस्ट्रॉल, चौथा होता है एल डी एल कोलेस्ट्रॉल, पांचवा होता है V L D L cholesterol और छठा होता है total cholesterol oblique H D L cholesterol ratio और जो सातवां होता है वह होता है एल डी एल और एच डी एल रेशियो। दोस्तों अब बात करेंगे दोस्तों इनकी नॉर्मल रेंज के बारे में, अकेले अकेले की नॉर्मल रेंज के बारे में बात करेंगे। अब सबसे पहले बात कर लेते हैं टोटल कोलेस्ट्रॉल के बारे में। दोस्तों इसकी जो नॉर्मल रेंज होती है दोस्तों वह 200 मिलीग्राम डेसीलीटर से कम रहनी चाहिए। 200 से अगर 250 के बीच इसका लेवल है तो ये बॉर्डर लाइन है, और 250 से अगर 300 तक है दोस्तों तो ये हाई कहलाता है, और अगर इसका लेवल 300 से ज़्यादा है तो ये वेरी हाई के अंदर इसकी रेंज आती है दोस्तों। अब बात कर लेते हैं दोस्तों ट्राइग्लिसराइड कोलेस्ट्रॉल के बारे में। इसकी रेंज दोस्तों ये लेस देन 160 मिलीग्राम डेसीलीटर तक रहना चाहिए, यानी 160 से नीचे नीचे रहना चाहिए इसकी रेंज। अगर 160 से 200 तक इसकी वैल्यू है तो ये बॉर्डर लाइन है, और 200 से 250 तक है तो ये हाई के अंदर आता है, और 250 या 300 से प्लस है तो ये वेरी हाई के अंदर आता है दोस्तों। अब बात करेंगे दोस्तों एच डी एल कोलेस्ट्रॉल के बारे में। इसको हाई डेंसिटी लिपोप्रोटीन बोला जाता है, इसको गुड कोलेस्ट्रॉल भी कहा जाता है दोस्तों। ये जो हमारी बॉडी के अंदर बैड कोलेस्ट्रॉल होते हैं वे उनको वेन से साफ़ करता है और बॉडी से बाहर निकालता है एच डी एल कोलेस्ट्रॉल। इसकी जो नॉर्मल रेंज होती है दोस्तों एच डी एल कोलेस्ट्रॉल की, वह पैंतीस से अट्ठासी मिलीग्राम डेसीलीटर तक होती है। थोड़ा बहुत डिफरेंस मिल सकता है आपको दोस्तों नॉर्मल वैल्यू के बीच में अलग अलग लैब के हिसाब से। बात कर लेते हैं दोस्तों एल डी एल कोलेस्ट्रॉल के बारे में। इसको लो डेंसिटी लिपोप्रोटीन भी बोला जाता है। यह बैड कोलेस्ट्रॉल होता है दोस्तों। इसकी जो नॉर्मल वैल्यू होती है वह लेस देन लेस देन डेढ़ सौ मिलीग्राम डेसीलीटर तक होना चाहिए, यानी डेढ़ सौ से कम रहना चाहिए हमारी हमारी बॉडी में। अगर इसका लेवल डेढ़ सौ से दो सौ के बीच में है तो ये बॉर्डर लाइन है, और 200 से प्लस है दोस्तों तो ये हाई के अंदर आता है इसका लेवल। और अब बात कर लेते हैं बात कर लेते हैं दोस्तों V L D L cholesterol के बारे में, जिसकी जिसको वेरी लो डेंसिटी लिपोप्रोटीन भी बोला जाता है। इसकी जो नॉर्मल रेंज होती है दोस्तों less than 50 milligram decilitre, 50 से कम रहना चाहिए यह। अब अब जानेंगे दोस्तों कोलेस्ट्रॉल और एच डी एल के रेशियो के बारे में। इसकी जो नॉर्मल वैल्यू होती है दोस्तों वह less than 5.0 milligram decilitre होनी चाहिए, यानी कि 5 मिलीग्राम डेसीलीटर से नीचे नीचे इसकी वैल्यू रहनी चाहिए। अब बात कर लेते हैं दोस्तों एल डी एल और एच डी एल के रेशियो के बारे में। इसकी जो नॉर्मल रेंज होती है दोस्तों वह लेस देन 3.5 मिलीग्राम डेसीलीटर के बीच होनी चाहिए, 3.5 से नीचे नीचे रहनी चाहिए इसकी वैल्यू। बात कर लेते हैं दोस्तों Lipid Profile test हमें क्यों करवाना चाहिए। जानेंगे कौन कौन से लक्षण अगर हमारी बॉडी में दिखाई देते हैं तो हमें अपना Lipid Profile test करा लेना चाहिए। दोस्तों सबसे पहले हाइपरटेंशन, अगर किसी का ब्लड प्रेशर लो रहता है तो उनको अपना Lipid Profile test करा लेना चाहिए। अगर कमर के ऊपरी हिस्से में दर्द रहता है तो भी आपको अपना Lipid Profile test करा लेना चाहिए। सांस लेने में दिक्कत होती हो और सीने में दर्द या फिर जलन जैसा फील अगर हो रहा है तो Lipid Profile test अपना ज़रूर कराएं। बेचैनी या घबराहट महसूस हो रही हो, अगर किसी को इनमें से कोई भी लक्षण दिखाई देता हो दोस्तों और किसी को डाउट हो अपना कोलेस्ट्रॉल के लेवल बढ़ने का, तो अपना Lipid Profile test ज़रूर करा लेना चाहिए।
अगर किसी का Lipid Profile test का लेवल बढ़ा हुआ है तो डॉक्टर उनको फास्ट फ़ूड, नॉन वेज, ज़्यादा ऑयली चीज़ें ना खाने की सलाह दे सकते हैं। और दोस्तों, इस टेस्ट को कराने के लिए मरीजों को आठ से नौ घंटे की फास्टिंग रखनी होती है, इसलिए डॉक्टर आपको सुबह मॉर्निंग के टाइम खाली पेट Lipid Profile test कराने की सलाह देते हैं, क्योंकि डिनर के बाद सुबह तक सात आठ घंटे नॉर्मली फास्टिंग हो जाती है। इस टेस्ट को कराने के लिए दोस्तों पेशेंट को खाली पेट एक ब्लड का सैंपल देना होता है। Lipid Profile test की रिपोर्ट आपको दोस्तों सेम डे मिल जाती है। अगर जानकारी अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सपोर्ट करें दोस्तों। धन्यवाद।